हे गाइस, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप लोग काफी अच्छे हैं। मैं आपका स्वागत करता हूं Commerce ePathshala में। और जैसे कि आप अपने स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, मैं बात करने वाला हूं रोल ऑफ information technology के बारे में, जो कि होने वाला है एक बहुत ही important topic, right. So examination के पॉइंट ऑफ व्यू से ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये क्वेश्चन है कि state the role of information technology in international marketing logistics system. तो इंटरनेशनल मार्केटिंग लॉजिस्टिक सिस्टम में information technology का क्या महत्व है, क्या उसका रोल है, उसके बारे में हम बात करेंगे। तो उसके पहले मैं कुछ चीज़ें आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को यहाँ पे आकर के सब्सक्राइब कर लीजिए और ये जो बेल आइकन है उसे दबा दीजिए ताकि आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता दूं कि आप अगर हमारे चैनल का मेंबरशिप का प्लान लेना चाहते हैं, जो कि बहुत ही बेनिफिशियल है आपके लिए, आपको यहाँ पे नोट्स फोर्टी परसेंट डिस्काउंट में मिलेंगे, आपको assignment you know free of cost मिल जाएगा और आपको ट्वेंटी फोर सेवन सपोर्ट मिलेगा हमारी तरफ से जब तक कि आपका कोर्स कंप्लीट नहीं हो जाता। आपको सिंपली करना क्या है, इस ज्वाइन वाले बटन के ऊपर क्लिक करना है, IGNOU MCOM में जाना है और यहाँ पे जो आपको ज्वाइन का बटन दिख रहा है इसके ऊपर क्लिक करके आपको हमारे Membership Plan को ले लेना है। इसके बाद आपको ये जो व्हाट्सएप का लिंक आपको दिखाई दे रहा है इसके ऊपर आपको क्लिक करके हमारे व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर लेना है। तो व्हाट्सएप सपोर्ट आपको ट्वेंटी फोर सेवन मिलेगा जब तक कि आपका कोर्स कंप्लीट नहीं हो जाता। आपको असाइनमेंट्स फ्री ऑफ कॉस्ट मिलने वाले हैं, एक रुपये भी आपको पेमेंट नहीं करना होगा। असाइनमेंट लिखने का बहुत बड़ा झंझट होता है, तो नोट्स मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा, आप बस उसको लिख लेना। साथ ही साथ अगर आप एग्जामिनेशन के फाइनल एग्जामिनेशन के नोट्स अगर आप Commerce ePathshala से लेना चाहते हैं तो वो भी आपको फोर्टी परसेंट डिस्काउंट्स में मिल जाएंगे अगर आप हमारे चैनल के मेंबर बनते हैं तो, ठीक है। तो चलिए फिर आगे देखते हैं। और जब भी आप स्टडी करें हमारे चैनल पे आए, चैनल पे आने के बाद ये जो IGNOU MCOM है इसके ऊपर क्लिक करें, यहाँ पे आपको सारी की सारी प्लेलिस्ट मिल जाएंगी। IBO 1 से लेकर के IBO 6 और MCO 1 से लेकर के MCO 7, मतलब फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर दोनों की प्लेलिस्ट यहाँ पे अवेलेबल है। आप दोनों को देख करके एक तरीके से एग्जामिनेशन में अच्छे मार्क्स ला पाएंगे, ठीक है। तो चलिए फिर हमारे टॉपिक की तरफ चलते हैं, जो ये जो, जो कि है role of information technology. So let's start. So the uh, uh, so the uh, logistics information system, which is L I S, is a subsystem of M I S, uh, Management Information System. तो ये जो L I S होता है, Logistics Information System, ये M I S का एक तरीके से सबसिस्टम आप बोल सकते हो, उसका एक छोटा सा भाग आप बोल सकते हो। It provides the information that is especially indeed uh, needed for logistics management at four levels, है ना। तो ये जो हमारा L I S जिसका नाम है लॉजिस्टिक्स इंफॉर्मेशन सिस्टम, ये मेनली जो है सिर्फ लॉजिस्टिक्स मैनेजमेंट के ऊपर ध्यान देता है। इसका काम जो है मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम से थोड़ा सा डिफरेंट है। मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम में सारी चीजें आ जाती हैं और उसका जस्ट एक छोटा सा पार्ट है जिसे हम एल I S बोलते हैं, है ना। तो इसका काम सिर्फ लॉजिस्टिक्स के चीजों के बारे में ध्यान रखना ही है, जिसकी आवश्यकता सिर्फ और सिर्फ लॉजिस्टिक सिस्टम में पड़ती है। First, the lowest level of the pyramid refers to the transaction and inquiries. तो इसका जो लोवेस्ट लेवल ऑफ पिरामिड होता है, अगर आप एक पिरामिड देखोगे तो पिरामिड में बहुत सारे लेवल होते हैं, आप देखे होंगे ना बहुत सारे पिक्चर्स में पिरामिड का लोअर लेवल, फिर अपर लेवल, फिर सॉरी मिडिल लेवल, फिर अपर लेवल, इस तरीके से। तो जो लेवल लोअर लेवल होता है वो हम ये शो करता है कि इसके ट्रांजेक्शन्स और इंक्वायरीज के बारे में बताता है। Examples of these activities are order inquiries, order processing, stock uh, status check इत्यादि इत्यादि, है ना।
तो लोअर लेवल में किस तरह की एक्टिविटीज होंगी, किस तरह के ट्रांजेक्शन होंगे, जैसे कि मान लो you know order inquiry है, या फिर ऑर्डर प्रोसेसिंग है, या फिर स्टॉक स्टेटस चेक है, ये सारी की सारी चीजें जो है आप with the help of logistics information system आप कर सकते हो। तो बिल ऑफ लेडिंग प्रिपरेशन की बात जहां तक आ गई, या फिर ट्रांसपोर्टेशन रेट लॉकअप्स की बात आ गई, right. Such interactions with system occur are frequently as frequently as many times an hour and the speed of information system uh, information flow is highly important, है ना। Operative personnel such an order processing and transport rate uh, clerks are typical users at this level, है ना। तो देखो लॉजिस्टिक्स इंफॉर्मेशन सिस्टम का मतलब ये है कि एक इंफॉर्मेशन सिस्टम है जहां से लोगों को हर एक तरह की जानकारियां जो है, जो भी उनको चाहिए वो प्रोवाइड की जा सकती हैं, राइट। तो दूसरे वाला जो पैरा, इस पैराग्राफ पहले पैराग्राफ का जो दूसरा पार्ट है, है ना, तो ये जो इंटरेक्शंस हो रहे हैं ये भी बहुत ज्यादा फ्रीक्वेंटली हो रही हैं, एक घंटे में कई बार हो रही हैं एक दूसरे के साथ इंटरेक्शंस। लोग एक दूसरे की जानकारी निकालना चाह रहे हैं, लोग इन्फॉर्मेशन निकालना चाह रहे हैं कि उनका जो लॉजिस्टिक्स है वो ठीक तरीके से टाइम पे पहुंच रहा है कि नहीं आप पहुंच रहा है, जो उनका ट्रांसपोर्टेशन रेट है, ऑर्डर प्रोसेसिंग फी है, आप इसका क्या चार्जेस है वगैरह, जो जो भी इंफॉर्मेशन आपको you know logistics के रिगार्डिंग चाहिए, है ना, उसका जो लोअर लेवल है पिरामिड का वो वो दिखाता है, आपको शो करता है, ठीक है। सेकंड लेवल जो मिडिल लेवल होता है, तो मिडिल लेवल के बारे में बात कर लेते हैं। The next level, the next higher level use the information system involves first line supervision. Warehouse supervisors must exercise control over space control and space utilization, inventory and labour productivity in offering filing operations. मैं ना एक पिक्चर आपको ड्रॉ करके बताता हूँ कि आखिर में ये हो क्या रहा है। ये मान लो पिरामिड है, पिरामिड के तीन पार्ट है, ठीक है ना। तो ये जो हमारा पहला पार्ट है ना, मैं सबसे पहले मैंने इसके बारे में बताया, ये हमारा पहला पार्ट है, ठीक है, ये मैंने अभी ये बताया था आपको यहाँ पे the lowest level है ना। अब हम सेकंड लेवल की बात कर रहे हैं जो कि ये है दो नंबर, है ना, ये मैं इस लेवल की भी बात कर रहा हूँ। इसमें बोला जा रहा है पहले वाले में क्या था, पहले वाले में था ट्रांजेक्शंस, ठीक है ना, यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ ट्रांजेक्शंस के बारे में बात हो रही थी, लोगों को जानकारियां चाहिए थी, तो वो जो चीजें हैं उनको यहाँ से निकल करके आ रही थी, उनको सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ से मिल रही थी। जो अगला लेवल है, दूसरा नंबर जो लेवल है हमारा, वो लेवल है मेनली आपका जो फर्स्ट लाइन ऑफ सुपरविजन होता है उससे रिलेटेड, जैसे कि जो, जो वेयर हाउस सुपरवाइजर्स होते हैं, जो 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 एक तरीके से कंट्रोल करते हैं you know उसका यूटिलाइजेशन का, कि वेयर हाउस में कहाँ पे सामान रखा जाएगा, इतना जगह बचा है, इतने सामान रखने की आवश्यकता है वगैरह वगैरह, इस तरह की चीजें, labour productivity, order filing operations, ये सारी चीजें जो है वो सेकंड नंबर पिरामिड के सेकंड नंबर जो लेवल है उसमें होती हैं, ठीक है। The truck fleet manager must have the necessary people, equipment, spare parts to accomplish the transportation mission and schedule drivers, है ना। तो जो ट्रक फ्लीट मैनेजर होता है, देखो यहाँ पे एक ट्रक फ्लीट मैनेजर होता है, एक मैनेजर होता है जो कि ट्रक से रिलेटेड जो है उनके उसके पास सारी की सारी चीजें होती हैं, इक्विपमेंट्स होता है, स्पेयर पार्ट्स होता है, ताकि इन केस ऑफ नीड वो जो है चीजों को प्रोवाइड कराई जा सके, है ना। तो ये जो शेड्यूल डिलीवरी है उनको अगर आपको सही टाइम पे पहुंचाना है, शेड्यूल टाइम पे अगर आपको अपनी डिलीवरी को करना है, तो उस केस के लिए डेफिनेटली आपको एक अच्छा you know एक ट्रक फ्लीट मैनेजर की आवश्यकता पड़ेगी। तो उनके पास ये सारी चीजें अवेलेबल हैं, नेसेसरी लोग अवेलेबल हैं, इक्विपमेंट अवेलेबल है, स्पेयर पार्ट्स भी अवेलेबल है। लेकिन जो मेजर चीज है वो ये है कि इंफॉर्मेशन, अगर आपको इंफॉर्मेशन ही नहीं रहेगी तो आप कैसे वो सारी सर्विसेज प्रोवाइड करा पाएंगे, right. So the need of our information in the form of status and planning reports that are generated almost every day, है ना। तो इस तरह की जो इंफॉर्मेशन होती है जिसके बेसिस पे आपकी जो आपके पास जो ट्रक फ्लीट फ्लीट मैनेजर है उसके पास जो लोग है वो अपने लोगों को भेजेगा, इक्विपमेंट को भेजेगा कि भाई जा करके चेक करो, स्पेयर पार्ट्स को भेजेगा कि चलो इस पार्ट को चेंज करना है तो आप उसको चेंज करवा लो, है ना। तो ये जो जितनी भी सारी एक्टिविटीज होंगी ये without you know information system, information technology ये बेकार है, आप इसका इस्तेमाल ही नहीं कर पाओगे, राइट। तो यह बात यहाँ पे बताई गई है। अब बात कर लेते हैं हमारे थर्ड पॉइंट के बारे में। ये है हमारा थर्ड पॉइंट, मैं ठीक से लिख नहीं पा रहा हूँ, ये थर्ड पॉइंट है। तो थर्ड में हम देख लेते हैं क्या बोला गया है। टोटल चार पॉइंट है, ठीक है। मैं इसको थोड़ा एक और कर देता हूँ। टोटल चार है, मुझे लग रहा था तीन है बट चार है। ये तीसरा और ये जो चौथा वाला है ये चौथा है, ठीक है ना। तो तीसरे वाले में बोला जा रहा है कि tactical planning and control, Tactical, uh, tactical planning and control is an extension of management at supervisory level in that it concerns planning that is often repeated in less than one year, है ना। जो tactical planning होती है, control होता है management के ऊपर, you know, का जो काम करने का जो तरीका होता है, उनके ऊपर जो supervisory level होता है, वो इस चीज को देखते हैं कि जो काम है वो ठीक तरीके से होता रहे, साल में जो है उसको बार बार रिपीट करने की आवश्यकता कम पड़े, है ना। सपोज कोई गलती आप निकल रही है आपकी, है ना, तो आप कोशिश करोगे कि उसको आप तुरंत ठीक कर लो, दोबारा वो चीज ऑकर ना करे, इसके लिए आप जीतोड़ मेहनत करोगे, है ना। तो आपको आपको यहाँ पे ये ये जो मैनेजमेंट होता है ना, ये जो थर्ड लेवल होता है, यहाँ पे ये लोग प्लानिंग कंट्रोलिंग इस तरह से करते हैं ताकि जो प्रॉब्लम आपको एक बार आई है वो प्रॉब्लम आपको दोबारा ना झेलनी पड़े, ठीक है ना। इस तरीके से वो लोग जो है मेहनत करते हैं। So evaluation of inventory control, limits, supplier evaluation, carrier selection, planning warehouses layout and planning for seasonal space and transport needed are examples of technical planning and control problem, है ना। तो जो ये टेक्निकल प्लानिंग और कंट्रोल प्रॉब्लम की मैं बात कर रहा हूँ उसमें ये सारी चीजें आ जाएंगी कि किस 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 तरीके से आप अपनी इन्वेंट्री को एक तरीके से you know evaluate करोगे, सप्लायर आपका चेन किस तरीके का है, कैरियर सिलेक्शन कौन से चीज से आपका जो सामान है वो जाएगा, जो प्लानिंग वेयर हाउस है, जो प्लानिंग वेयर हाउस लेआउट है वो किस तरीके से काम करेगा। लेआउट मतलब हो गया कि पूरा सिस्टम की किस तरीके से वेयर हाउस में किस जगह पे कौन से सामान को रखा जाएगा, किस तरीके से उसकी जगह का यूटिलाइजेशन होगा, है ना, सीजनल स्पेस, ट्रांसपोर्टेशन नीड, ये सारे वो एग्जाम्पल्स हैं जिसके तहत आपको टेक्निकल प्लानिंग या कंट्रोल प्रॉब्लम करने की आवश्यकता पड़ती है, टेक्निकल प्लानिंग करने की आवश्यकता पड़ती है। तो हमारा जो थर्ड जो थर्ड पार्ट है वो यही करता है, टेक्निकल प्लानिंग और कंट्रोल करता है ताकि सारी की सारी चीजें जो है वो ठीक तरीके से होती रहे। These tasks can frequently involve middle management such as manager of the physical distribution or manager of the transportation. तो ये जो टास्क होता है, जो ये जो थर्ड लेवल का जो टास्क होता है, यहाँ पे जो you know जो आ, जो मैनेजर्स होते हैं उनको यहाँ पे इन्वॉल्व किया जाता है, मैनेजर लेवल के जो लोग होते हैं उनको इन्वॉल्व किया जाता है, क्योंकि यहाँ पे जो है मैनेजमेंट की आवश्यकता बहुत ज्यादा पड़ती है, राइट। तो यहाँ पे जो मैनेजर होगा फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन का या फिर ट्रांसपोर्टेशन का, वो यहाँ पर आकर के एक तरीके से अपना टाइम समय जो है देगा ताकि काम जो है वो ठीक तरीके से हो सके। Now let's talk about the fourth and the last point. Finally, the strategic the strategic long run planning involves setting goals, policies and objectives. तो फाइनली जो हमारा जो टॉप लेवल होता है ना, उसका काम ये होता है कि जो लॉन्ग लेवल लॉन्ग रेंज जो उनका जो गोल है उनको एक तरीके से सेट करना, पॉलिसीज को सेट करना, ऑब्जेक्टिव्स को सेट करना कि ये हमारा ऑब्जेक्टिव है, हमें इसको अचीव करने के लिए मेहनत करना है, इस चीज को हमें अचीव जो है वो करना है। So deciding on overall logistics structure and determining the resources needed for supply distribution task, है ना। तो ये एक तरीके से ये डिसाइड करता है कि आपका जो लॉजिस्टिक्स जो लॉजिस्टिकल स्ट्रक्चर है वो किस तरीके का होगा, आपकी जो डिमांड एंड सप्लाई है वो किस तरीके से पूरी की जाएगी, जो डिस्ट्रीब्यूशन टास्क है वो किस तरीके से पूरा किया जाएगा, है ना। तो ये सारी की सारी चीजें जो है फर्स्ट लेवल, जो ऊपर वाला जो फोर्थ लेवल, ये एक्चुअली फर्स्ट लेवल होगा ऊपर से नीचे की तरफ अगर देखा जाए तो, है ना। तो ये जो फोर्थ लेवल होगा पिरामिड वाला, वो एक तरीके से ध्यान रखता है इन सारी चीजों का कि किस तरीके से आप you know सारी की सारी जो नीड्स है उसको आप पूरा कर सकते हो, डिमांड एंड सप्लाई को पूरा कर सकते हो। और ये सारी चीजें पॉसिबल तभी है जब आपका आप इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का ठीक तरीके से इस्तेमाल कर पाओगे, है ना। So speed of information availability is rare rarely critical, है ना। तो इसमें जो स्पीड ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी होता है ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। And the information system is interrogated frequently, manual procedures and offline computer storage of the necessary information usually prove satisfactory for this level of planning, है ना। तो इस लेवल ऑफ प्लानिंग में जो चीजें आप स्टोर करके रखते हो अपने कंप्यूटर में, वही जो है एक तरीके से बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन होती है। और ये जो इंफॉर्मेशन जो आप स्टोर करके रख रहे हो यही एक तरीके से आपके लिए सेटिस्फैक्टरी होगी for this level of planning, है ना। तो यहाँ पे चार लेवल्स बताए गए पिरामिड के, जिसको मैंने एक एक करके आपको बताया है, और इन पिरामिड्स के लेवल्स के माध्यम से ही रोल बताने की कोशिश की गई है लॉजिस्टिक्स इंफॉर्मेशन सिस्टम की, जिसे हम इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी जो रोल है हमारा उसके जरिए हम यहाँ पे हम लोगों ने इसको समझने की कोशिश की है, ठीक है। तो I hope कि आपको ये वीडियो काफी पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज लाइक कमेंट और शेयर करें। मिलते हैं अगले क्लास में, अपना ख्याल रखें। Bye bye, thank you.